Gadar एक प्रेम कथा, ये Movie आई थी 2001 में, यानी आज से ठीक 22 साल पहले, और उस टाइम पर Gadar वन सबके दिलों पे छा गई थी। और आज 22 साल बाद जब इस फिल्म का सीक्वल आया है तो ना तो उसमें आज के जमाने की स्टोरी है, ना ऐसा लगता है कि ज्यादा दिमाग लगा के स्टोरी लिखी भी गई होंगी, क्योंकि स्टोरी ऑलमोस्ट रिसेंबल करती है Gadar वन से। बहुत से एक्टर्स ने ओवर एक्टिंग भी की है और कुछ डायलॉग्स भी काफी क्रिंज है, लेकिन फिर भी फिर भी लोग इस Movie को देखने जा रहे हैं। थिएटर्स Housefull है और आज भी सनी पाजी के हर डायलॉग में थिएटर में सीटियां तालियां बज रही है। आखिर ऐसी क्या बात है इस Movie में और मेकर्स ने कैसे आप सबको Gadar 2 देखने पे मजबूर कर दिया है, आइए थोड़ा डिटेल में बात करते हैं। और हाँ, साथ में ये भी बता दूं कि आपके पास एक आखिरी चांस है आईफोन 14 को सिर्फ एक रुपए में पाने का। वीडियो देखो, समझ में आ जाएगा। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। फिल्म का सबसे बड़ा सेलिंग पॉइंट है इस फिल्म का नोस्टाल्जिया। Gadar वन जब आई थी तो वो मेरी पहली फिल्म थी जिसे मैंने फर्स्ट टाइम एवर किसी थिएटर में देखा था और उस टाइम में मैंने उस Movie को बहुत ज्यादा एंजॉय किया था। और सिर्फ उस टाइम की क्या बात करें, आज भी अगर Gadar वन कहीं लगी हो तो उस Movie को देखने में मजा बहुत आता है। उस फिल्म के कैरेक्टर्स काफी फेमस हुए थे, चाहे Tara Singh हो, सकीना, जीते, अशरफ अली वगैरह वगैरह। और उनमें से ऑलमोस्ट जो मेन मेन कैरेक्टर्स है वो सारे वापस कास्ट किए गए हैं। गाने काफी फेमस हुए थे, जिनमें से दो गाने एज it is उठाकर इस फिल्म में डाल दिए गए ताकि ऑडियंस जो है वो सेकंड पार्ट के साथ कनेक्ट हो जाए। इंडिया पाकिस्तान का सेम एंगल इसमें भी डाला गया। और जिस तरह से 2001 में लोगों ने Gadar वन को पूरी तरह अपने दिलो दिमाग में उतार लिया था, सेम इमोशन को ध्यान में रखते हुए मेकर्स ने अपने फायदे की सोची। आई I mean mean, उस टाइम लोगों ने जिस तरह से Gadar वन को अपने सिर पे उठा लिया था कि सिर्फ 18 करोड़ में बनी फिल्म ने 133 करोड़ का लाइफ टाइम Collection कंप्लीट कर लिया था। और ये मैं 2001 की बात कर रहा हूं, जिस वक्त 100 करोड़ पार कर जाना बहुत बड़ी बात मानी जाती थी। तो चाहे आप इसे नोस्टाल्जिया कहो या कैश ग्रैब कॉन्सेप्ट, मेकर्स तो खेल गए और आपके सामने एक बार फिर से Gadar वन को ट्वीक करके वैसी ही एक स्टोरी रख दी। एंड नोस्टाल्जिया के चक्कर में जनता भी चली गई Movie को थिएटर्स में देखने। दूसरा पॉइंट है सनी पाजी। Gadar वन सबसे ज्यादा फेमस हुई थी सनी पाजी के डायलॉग डिलीवरी के कारण। उनका चिल्लाकर बात करना, पाकिस्तान के खिलाफ बोले हुए डायलॉग पर एक्स्ट्रा प्रेशर देकर डायलॉग डिलीवरी करना, हैंडपंप उखाड़कर लोगों में डर पैदा कर लेना, इवन बस उनकी बड़ी-बड़ी आंखें देखकर लोग थर्रा जाते हैं, ऐसा उनका स्क्रीन प्रेजेंस है। और Tara Singh का कैरेक्टर तो Gadar वन में फेमस हो ही गया था, तो लोग सनी पाजी की दहाड़ सुनने के लिए भी थिएटर में गए थे और इवन ये देखने के लिए भी कि सनी पाजी इस बार हैंडपंप उखाड़ेंगे कि नहीं। अब सनी पाजी हैंडपंप उखाड़े या ना उखाड़े, आप बहुत कुछ उखाड़ सकते हो, वो भी सिर्फ एक रुपए में। जी हाँ, आप जीत सकते हो एक ब्रांड न्यू आईफोन 14 सिर्फ एक रुपए में। मेरी डिस्क्रिप्शन के लिंक से My11Circle ऐप डाउनलोड करो और 13 अगस्त के इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज के लास्ट मैच के लिए तगड़ी टीम बनाकर गिव अवे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करो, वो भी सिर्फ एक रुपए की एंट्री फीस देकर, जिससे आप जीत सकते हो एक शानदार आईफोन 14। ऊपर से आपके पास टॉप प्राइस में एसयूवी कार जीतने का भी लास्ट चांस है। और क्योंकि आप मेरे सब्सक्राइबर्स हो तो मेरी लिंक से ऐप डाउनलोड करके आपको मिलेगा 20% का extra real cash into your My11Circle account. तो जाओ भाई, ऐप डाउनलोड करो और अपनी टीम बनाओ। बैक टू द टॉपिक। तीसरा पॉइंट है इंडिया पाकिस्तान का एंगल, जो फर्स्ट Movie में टोटली काम कर गया था। तो मेकर्स ने सोचा व्हाई नॉट, मास ऑडियंस को जो चाहिए हम वही देंगे, तो उनका एंटरटेनमेंट हो जाएगा और हमको पैसा मिल जाएगा। हमको पैसे से मतलब है, है कि नहीं? तो इस फिल्म में भी इंडिया पाकिस्तान के प्लॉट को यूज किया गया है। पहले बीवी पाकिस्तान में फंसी थी, अब बेटा पाकिस्तान में फंसा है और सन्नी पाजी दोनों फिल्म में लगे हुए हैं अपनी बीवी बेटे को बचाकर वापस लाने में। चौथा पॉइंट है पेट्रियोटिज्म। देखो, Movie किसी भी टॉपिक पर बनी हो, उसमें थोड़ी बहुत देशभक्ति मिक्स कर दो तो Movie का चलना तय समझो। और ऊपर से सन्नी पाजी के डायलॉग का साथ हो तो सोने पे सुहागा, जो पिछले Movie में भी था। इस Movie में भी लास्ट में आपको देशभक्ति का एक ग्लिम्स तो मिल ही जाएगा और भर भर के ऐसे देशभक्ति वाले डायलॉग्स जो खून खौलाने के लिए काफी है। तो इन सब पॉइंट को डायरेक्टर अनिल शर्मा ने लोगों के सामने लाया और पहले ही दिन में फिल्म ने 40 करोड़ कमा भी लिए, टोटल नोस्टाल्जिया के दम पर। और सैटरडे संडे तो बाकी है भाई, और एक पूरा हफ्ता भी बाकी है। तो जहां इस फिल्म का बजट सिर्फ 70-80 करोड़ का है, वहां अगर ये फिल्म पहले दिन 40 करोड़ कमाएगी तो इसका लाइफ टाइम Collection 400-500 करोड़ तो आराम से ही हो जाएगा। तो हेटर्स जो है, जितना भी हेट दे दे, फैंस के बीच में आओगे तो पिस जाओगे भाई साहब। ये फिल्म पीपल्स फिल्म है, जिन्हें ना क्रिटिक की जरूरत है ना रिव्यूअर्स की। लोग अगर देखना चाहते हैं तो वो जैसे भी हो देखेंगे जरूर, क्योंकि फिल्म अपनी जगह पर है और नोस्टाल्जिया वाला इमोशन जो है ना वो अपनी जगह पे। तो अब आप मुझे कमेंट में बताओ कि Gadar 2 Movie अगर आपने देखी है तो किस वजह से देखी है या देखने जा रहे हो। बाकी हाँ, don't forget to download My11Circle app from the description link to win an iPhone and 20% extra cash और टॉप प्राइस में जीतो एक एसयूवी कार।